हेलो मेरे प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए, mp tet varg 3 exam के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के इम्पोर्टेंट रिपीटेड 1000 क्वेश्चन model paper number 11। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो 5 जुलाई से पहले इस वीडियो को जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। व्यवहार के निरीक्षण द्वारा किसी के मानसिक दशा का पता लगाना किस विधि की विशेषता है? Very very most important question है दोस्तों। अगर आप आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, निरीक्षण विधि। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर होगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। आज का क्वेश्चन नंबर सेकंड बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप लोग कमेंट करेंगे इसका सही आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की बिल्कुल संभावना है इसकी। मनोविज्ञान के संबंध में क्रो एंड क्रो की परिभाषा क्या है? आपके पास ऑप्शन है चार, करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कर दें, ठीक है। तो क्रो एंड क्रो की परिभाषा, ठीक है। मुझे बच्चा दो, बताओ कि उसे क्या बनाऊं, इंजीनियर, डॉक्टर या अन्य। क्रो एंड क्रो ने कहा है क्या? नेक्स्ट, किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का वर्णन तथा धारण ही मनोविज्ञान है। मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड ऑप्शन होगा, किसी व्यक्ति के जन्म से लेके वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का वर्णन तथा धारणा ही मनोविज्ञान है। किसने कहा? Crow and Crow. Next question है स्क्रीन पर आज का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है। कमेंट करें बच्चों इसका सही आंसर क्या होगा। मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने कहा? अरस्तु, वाटसन, रूसो या Wundt? Question number third, third का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, अरस्तु ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर। अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर कर दें। अब आपको बताना है स्किनर की परिभाषा, ठीक है, स्किनर की परिभाषा बतानी है। क्वेश्चन नंबर फोर देख लें। मनोविज्ञान के संबंध में स्किनर की परिभाषा, मनोविज्ञान के संबंध में मुझे बच्चा दो, बताओ कि उसे क्या बनाऊं, इंजीनियर या डॉक्टर अन्य। किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का धारण ही मनोविज्ञान है। मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। क्वेश्चन नंबर फोर, तो स्किनर ने मनोविज्ञान के संबंध में क्या कहा है? करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, स्किनर ने कहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। शक्ति मनोविज्ञान का प्रतिपादन किसने किया? Very very most important question है। क्वेश्चन नंबर फाइव का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, बाल्फ होगा, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number six, very very most important question है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें बच्चों इसका सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले प्रश्नावली का निर्माण किया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है। प्रश्नावली का सबसे पहले निर्माण किसने किया? क्वेश्चन नंबर सिक्स का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, वुडवर्थ। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, वुडवर्थ होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है स्क्रीन पर। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है, आप लोग जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा, ठीक है। क्रो एंड क्रो ने किस विधि के संदर्भ में कहा है कि मनोविज्ञान प्रयोगों का उद्देश्य किसी निश्चित परिस्थिति या दशा में मनोव्यवहार से संबंधित किसी विश्वास या विचार का परीक्षण करना है? क्वेश्चन नंबर सेवन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, अंतर्दर्शन। नोट कर लें, नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर एट, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है, कमेंट करें। खेलों के माध्यम से बालक का कौन सा गुण विकसित होता है? सामाजिकता का, नैतिकता का, व्यावसायिकता का या भौतिकता का? क्वेश्चन नंबर एट नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर एट का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, खेलों के माध्यम से बालक का सामाजिकता का गुण विकसित होता है। बालक को समाज की क्रियाओं का पता चलता है, समाज में खुद का समायोजन करना सीख जाता है खेलों के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, बहुत प्यारा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। मनोविज्ञान को सर्वप्रथम विज्ञान का दर्जा दर्जा दिलाने वाली विधि कौन सी है? क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। Question number nine very very most important question है। क्वेश्चन नंबर नाइन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, नोट कर लें, प्रयोगात्मक आपका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का थर्ड ऑप्शन बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टेन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन संज्ञानवादी पद्धति के जनक है? Very very most important question है बच्चों, आंसर जानते हैं आप तो कमेंट जरूर करेंगे सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर टेन का। टेन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, नोट कर लें, जीन पियाजे व ब्रूनर संज्ञानवादी पद्धति के जनक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट जरूर करेंगे इसका बच्चों सही आंसर क्या होगा, ठीक है। क्वेश्चन देख लें, बहिर्दर्शन विधि का प्रतिपादन किसने किया? जेबी वाटसन, वुंट, स्काउट या स्किनर? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, जेबी वाटसन ने बहिर्दर्शन विधि का प्रतिपादन किया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। साइकिल चलाने वाला स्कूटर चलाना सीख लेता है, ठीक है, तो आपको बताना है किस तरह का स्थानांतरण है। क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बच्चों आपका डी ऑप्शन होगा, धनात्मक स्थानांतरण। नोट करते चलें दोस्तों, अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट भी करते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है स्क्रीन पर, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अंतर्निरीक्षण विधि के प्रतिपादनकर्ता माने जाते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों जल्दी से कमेंट कर दें। थर्टीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, नोट कर लें, इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा बुट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। किशोर अवस्था बड़े संघर्ष, तूफान व तनाव की अवस्था है, किसने कहा? Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन किशोर अवस्था बड़े संघर्ष, तूफान, तनाव की अवस्था है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर होगा, स्टेनले हॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा हलवा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। अपनी आत्मा में देखना ही अंतर्दर्शन है, उक्त कथन किसका है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा टीचनर, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। टीएटी व्यक्तित्व परीक्षण की कौन सी विधि का प्रकार है? Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। टीएटी व्यक्तित्व परीक्षण की कौन सी विधि का प्रकार है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बच्चों आपका ऑप्शन नंबर फोर होगा, प्रक्षेपी विधि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं आप तो कमेंट जरूर करेंगे। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों जल्दी से कमेंट करें। सेवनटीन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, मानव व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में। क्वेश्चन नंबर एटीन है स्क्रीन पर, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। राष्ट्रीय मानक विकलांग संस्थान कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर एटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा option number second Hyderabad. Next question देख लेते हैं स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
भारत में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन होगा 1916 आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करेंगे, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। टॉलमैन का चिन्ह अधिगम का सिद्धांत अन्य किस नाम से जाना जाता है? Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। ट्वेंटी का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका फोर्थ ऑप्शन, यानी चिन्ह गेस्टाल्टवादी सिद्धांत बिल्कुल, चिन्ह सार्थकता सिद्धांत या प्रत्याश सिद्धांत बिल्कुल, संप्रयोजन व्यवहारवाद का सिद्धांत बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका फोर ऑप्शन, उपरोक्त सभी। Thank you.